हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में अपन लोग स्टार्ट करेंगे कम्युनिकेशन स्किल्स, जो अपना यूनिट फर्स्ट होता है IT402 का। इसके अंदर अपन अपने इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं या फिर इंपॉर्टेंट नोट्स आप बोल सकते हो वो पढ़ेंगे। एक छोटा सा PDF है, इस PDF में मैंने सारे पॉइंट्स कवर किए हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसमें से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस अपने एग्जाम में मिल जाएंगे, तो वही हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो देखो इसको स्टार्ट कर लेते हैं। अपने पास सबसे फर्स्ट पेज कौन सा लिखा है, अपने पास जो फर्स्ट सेशन आता है that is methods of communication. अब इसको अपन थोड़ा सा समझते हैं कि पहले कम्युनिकेशन क्या होता है, उसके बाद में उसके मेथड्स को देखेंगे। देखो सबसे पहले अपने पास कम्युनिकेशन की डेफिनेशन लिखी है। Communication is the process of sharing information between people through speaking, writing और अदर मेथड्स। देखो कम्युनिकेशन होता क्या है, ये इन्फॉर्मेशन शेयर करने का एक अपने पास प्रोसेस है। उसमें अपन इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं स्पीकिंग से, बोल के, लिख के और किसी भी मेथड से। वही मेथड अपन अभी देखेंगे। It involves sending and receiving messages to exchange ideas, thoughts और फीलिंग्स। अपने पास जो कम्युनिकेशन है वो इन्वॉल्व करता है खुद के अंदर क्या कि अपन अपने मैसेजेस या फिर आइडियाज़ को एक्सचेंज कर सकें, अपने थॉट्स को एक्सचेंज कर सकें और अपनी फीलिंग्स को किसी के साथ शेयर कर सकें। Effective communication helps ensure that messages are understood as intended. देखो इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होता है, ये अपने को ये बताता है कि जो अपन मैसेज सामने वाले को भेजना चाह रहे थे जिस इंटेंशन से, उस इंटेंशन से मैसेज गया कि नहीं गया। इफेक्टिव कम्युनिकेशन का डेफिनेशन अपन आगे भी देख रहे होंगे। अभी के लिए सिर्फ एक ब्रीफ लें तो ये हो सकता है कि आपने जो मैसेज भेजना चाहा वो मैसेज आगे पहुंचा कि नहीं पहुंचा। इसके अंदर अपन इसके मेथड्स देखते हैं, इससे अपने को आइडिया हो जाएगा कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। देखो communication has three important parts. यहाँ से ध्यान रखिएगा, एक नंबर का क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इसमें अपने पास तीन पार्ट्स होते हैं, that is transmitting, listening and feedback. तीन पार्ट्स अपने पास कम्युनिकेशन के होते हैं। यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ पार्ट्स, आप इस चीज़ को थोड़ा गौर करिएगा। यहाँ पे पार्ट्स की बात हो रही है, ना कि टाइप्स की, ना कि मेथड्स की। सीधा अपन एक बात बोल रहे हैं, that is parts. तो पार्ट्स कौन से होते हैं अपने पास? पहला होता है ट्रांसमिटिंग। ट्रांसमिटिंग में क्या होता है, sender transmits the message through one medium और अनदर। एक सेंडर होता है वो अपने मैसेज को ट्रांसफर करता है एक मीडियम से दूसरे दूसरे मीडियम में या फिर एक मीडियम से दूसरे मीडियम में अपने मैसेज को लेके जाता है। Next is listening. The receiver listens और अंडरस्टैंड द मैसेज। जो अपने पास रिसीवर होता है, जिस पर्सन के लिए अपन कम्युनिकेशन कर रहे हैं, वो अपने मैसेज को समझेगा, सुनेगा और उसको समझेगा। लास्ट आता है अपने पास फीडबैक। फीडबैक देखो क्या होता है, the receiver conveys their understanding of the message to the sender in the form of feedback to complete the communication cycle. अपने पास कम्युनिकेशन साइकिल को कंप्लीट करने के लिए आपका जो रिसीवर है वो आपको रिप्लाई करेगा कि हाँ मेरे को मैसेज समझ में आया नहीं आया, जो भी उसको समझ में आएगा वो चीज़ आपको बताई जाएगी एंड उसी रिस्पॉन्स को अपन बोल देते हैं फीडबैक। और ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे अपने लिए फीडबैक मोस्ट कंपलसरी होता है। अगर अपना फीडबैक नहीं मिला अपने को, इसका मतलब अपना कम्युनिकेशन कंप्लीट नहीं हुआ है। इसके बाद में देखिए कि अपने पास कम्युनिकेशन प्रोसेस या फिर कम्युनिकेशन के एलिमेंट्स कौन कौन से होते हैं। बेसिकली अपने पास सात एलिमेंट्स होते हैं कम्युनिकेशन के। देखो कौन कौन से होते हैं। फर्स्ट होता है अपने पास सेंडर। सेंडर मीन सबको पता है कि जो पर्सन कम्युनिकेशन को स्टार्ट करता है, यानी यहाँ पे बिगिनिंग लिखा है, the person beginning the communication. इसके बाद में मैसेज, कि जो इन्फॉर्मेशन आप आगे भेजना चाहते हो that is मैसेज। इसके बाद में आप मैसेज भेजोगे, जो इन्फॉर्मेशन भेजोगे वो किस मीन से भेजोगे, किस मीडियम से भेजोगे, दैट इज चैनल। कि आप अपने केस में जैसे व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पे आपका चैनल हो गया इंटरनेट, या फिर एयर के थ्रू भेज रहे हो तो वहाँ पे चैनल हो जाएगा एयर। इसके बाद में रिसीवर, जो पर्सन उस मैसेज को गेट करता है, जिस मैसेज को, जिस पर्सन को वो मैसेज मिलता है, दैट इज रिसीवर। इसके बाद में फीडबैक मैं बता चुका हूँ कि एक रिस्पॉन्स आपको मिले रिसीवर की तरफ से कि हाँ मेरे को मैसेज रिसीव हुआ, मैंने इससे ये चीज़ समझी या फिर ये चीज़ मेरे को समझ में नहीं आई। वो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकते हैं, बट रिस्पॉन्स देना कंपलसरी है। इसके बाद में अपने पास दो टर्म्स और आते हैं, दो एलिमेंट्स और आते हैं जिनके बारे में क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं, that is encoding and decoding. Simple definitions मैंने लिखी हैं। Converting thoughts into a message for communication, अपने थॉट्स को मैसेज में कन्वर्ट करना कम्युनिकेशन कंप्लीट करने के लिए, दैट इज एनकोडिंग। एंड उन जो अपने इन्फॉर्मेशन चेंज की थी उस इन्फॉर्मेशन को अपने को वापस समझना, interpreting and understanding the received message, जो अपने पास मैसेज आया उसको वापस समझना क्या कहलाता है अपने लिए, डिकोडिंग। अब देखो मैन जो पॉइंट्स अपन डिस्कस कर रहे थे that is methods of communication, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। इसके अंदर क्या होता है, अपने पास कुछ मेथड्स होते हैं जिनके अपने को सिर्फ नाम नाम देखने, डेफिनेशन देखने की जरूरत नहीं है। एक हो सकता है अपने पास फेस टू फेस इनफॉर्मल, कि अपने दोस्त से अपन बात कर रहे हैं तो ये भी एक मेथड हो सकता है अपने पास। इसके बाद में अपन बात करें कि ईमेल अपने पास एक हो सकता है कि ईमेल के थ्रू अपन कम्युनिकेशन कर सकते हैं। नोटिसेज या फिर पोस्टर्स आप जब भी स्कूल वगैरह में देखते होगे, आपको कोई इन्फॉर्मेशन देनी होती है तो आपका प्रिंसिपल या आपकी आप या फिर आपका मैनेजर जो भी है वो सारी जगह घूम के सबको इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकता, बट उसने अगर एक नोटिस लगा दिया एक नोटिस बोर्ड पे तो उसको सब लोग एक्सेस कर सकते हैं एंड आराम से उस नोटिस को पढ़ के इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। Next is business meetings and social networking messages, phone calls for communicating news, letters, blogs etcetera. ये सारे जो लिखे हैं अपने पास मेथड्स ऑफ कम्युनिकेशन होते हैं कि इनके थ्रू अपन क्या कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं अलग अलग तरीके से। नेक्स्ट आता है अपने पास choosing the right method of communication depends on, कि अपना जो कम्युनिकेशन अपन कर रहे हैं वो किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है, इस चीज़ का ध्यान आपको भी रखना है। देखो अपना जो कम्युनिकेशन होता है वो बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड होता है, दैट इज टारगेट ऑडियंस, कि आपकी ऑडियंस कैसी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट है अपने पास कॉस्ट, कि आप जो कम्युनिकेशन कर रहे हो उसमें आपका कितना कॉस्ट आएगा, आपको ट्राई करना है कि आपका कम्युनिकेशन हमेशा कॉस्ट इफेक्टिव रहे। नेक्स्ट आता है अपने पास kind and type of information, किस टाइप की इन्फॉर्मेशन आप आगे सेंड कर रहे हो ये भी अपने को पता रहना चाहिए। अगर अपन ऑडियंस के थ्रू अपनी इन्फॉर्मेशन सेंड नहीं कर रहे हैं तो वो सामने वाले को समझ में नहीं आएगी। Next is urgency and priority, कि आपका जो मैसेज या फिर आपका कम्युनिकेशन आपको करना है उसकी अर्जेंसी कितनी है, यानी वो कितना अर्जेंट है या फिर किस चीज़ को आपको प्रायोरिटी देनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप जब कम्युनिकेशन करते हो तो हर चीज़ को पहले रखते हो, हर चीज़ को बाद में रखते हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो कुछ चीज़ों को पहले रखना होता है, कुछ चीज़ों को बाद में रखना होता है, that is urgency and priority. इसके बाद में अपने पास आता है सेकंड सेशन, सेकंड में आता है अपने पास वर्बल कम्युनिकेशन। अब वर्बल कम्युनिकेशन का पहले डेफिनेशन समझते हैं, इसके बाद में इसके कुछ टाइप्स होते हैं उनको डिस्कस करेंगे।
तो जब इसके डेफिनेशन की बात करें तो देखो इसमें लिखा है verbal communication includes sounds, words, language and speech. Verbal communication की बात करेंगे तो यहाँ पे अपन ओरल की बात कर रहे हैं कि जहाँ पे अपन बातचीत करते हैं जिसमें अपन साउंड्स यूज करते हैं, वर्ड्स यूज करते हैं, लैंग्वेज एंड स्पीच यूज करते हैं। इसके बाद में speaking is one of the most effective and commonly used ways of communicating. Speaking है, स्पीकिंग सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है अपने पास किसमें, कम्युनिकेशन में। कैसे कि अपन इजीली सामने वाले को समझा सकते हैं जो भी अपना मैसेज है। It helps in expressing our emotions in words. Easily अपन सामने वाले को अपने इमोशंस को वर्ड्स में समझा सकते हैं कि क्या मेरी अभी फीलिंग है, क्या मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। इसके बाद में इसमें अपने पास कुछ टाइप्स होते हैं that are interpersonal communication, written, small group and public group. इनको अलग अलग समझते हैं। देखो इंटरपर्सनल में क्या होता है, this form of communication takes place between two individuals and is thus a one on one conversation. It can be formal और इनफॉर्मल। इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन जो होता है वो दो लोगों के बीच में होता है, इसका आपको ध्यान रखना है। दो इंडिविजुअल्स इसमें इन्वॉल्व होंगे, इसको वन ऑन वन कन्वर्सेशन भी बोलते हैं और ये फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों हो सकते हैं। इसमें आपको एक चीज ध्यान रखनी होती है, एक होता है इंटर, एक होता है इंट्रा। अगर इंटर की अपन बात करें तो वहाँ पे एक के साथ एक पर्सन बात कर रहा होगा, बट अगर अपन इंट्रा पर्सनल की बात करते हैं तो वहाँ पे सिर्फ एक पर्सन इन्वॉल्व होता है पूरे कम्युनिकेशन में। Next is written. Written communication में क्या होता है, अपन राइटिंग वर्ड्स का यूज करते हैं, वो लेटर्स हो सकते हैं, रिपोर्ट्स हो सकते हैं, मैनुअल्स हो सकते हैं। इसके बाद में अगर अपन बात करें स्मॉल ग्रुप की, स्मॉल ग्रुप मतलब कि आप एक गैदरिंग कर रहे हो, उस गैदरिंग में सिर्फ पाँच से दस लोग हैं और सब लोग एक दूसरे से कम्युनिकेट कर पा रहे हैं, सबकी बातें सुन पा रहे हैं, सबको बातें बता पा रहे हैं, that is small group communication. इसके बाद में लास्ट अपने पास आता है पब्लिक कम्युनिकेशन। पब्लिक कम्युनिकेशन देखो काम कैसे करता है। यहाँ पे आप इसको जो अपने इलेक्शंस होते हैं इनमें आपका जो मिनिस्ट्री या फिर कोई भी पर्सन खड़ा होता है वोटिंग के लिए, उसको आप ले सकते हो। एक पर्सन सामने से सबको बता रहा होता है कोई भी इन्फॉर्मेशन, वहाँ पे एक पब्लिक या फिर एक ग्रुप ऑफ पीपल उस चीज़ को सुन रहा होता है। अब यहाँ पे देखो लिखा है इसमें साफ साफ कि individual addresses a large gathering, कि एक बड़ी गैदरिंग को एक कम्युनि-, एक पर्सन, सिंगल पर्सन क्या कर रहा होता है, इन्फॉर्मेशन दे रहा होता है। नेक्स्ट आते हैं अपने पास एडवांटेजेस ऑफ वर्बल कम्युनिकेशन। अपने पास बहुत सारे एडवांटेजेस वर्बल कम्युनिकेशन की हो सकते हैं, बट अपन मेजर जो होती है वो देखते हैं। It is an easy mode of communication in which you can exchange ideas by saying with what you want and get a quick response. इसमें अपने को क्या मिलेगा, अपन जो बात है वो ईजिली सामने वाले को बोल के बता सकते हैं एंड अपने को इंस्टेंट इसका रिस्पॉन्स मिलता है। अगर इसका अपन डिसएडवांटेज देखने जाएं तो डिसएडवांटेज क्या हो सकता है, since verbal communication depends on written and spoken words, sometimes the meanings can be confusing and difficult to understand if the right words are not used. देखो कई बार क्या होता है कि अपन सही सेंटेंस में, एक प्रॉपर सेंटेंस में प्रॉपर वर्ड्स यूज नहीं करें तो उस सेंटेंस का मीनिंग कुछ और निकल सकता है। इस वजह से सामने वाले पर्सन को वो चीज़ समझने में इश्यू आ सकता है। तो ये अपने पास एक नेगेटिव हो सकता है वर्बल कम्युनिकेशन का।
देखो इसके आगे देखते हैं अपन मास्टरिंग वर्बल कम्युनिकेशन की वर्बल कम्युनिकेशन को अपन परफेक्ट कैसे कर सकते हैं। देखो सबसे पहले अपने को जो भी बात करनी है उससे पहले एक पॉइंट ध्यान रखना है, that is think before you speak. आप जब भी वर्बल कम्युनिकेशन कर रहे हो तो आपको पहले ये सोचना है कि मैं जो बोल रहा हूँ वो बात ठीक है या फिर मेरे पास किसी भी चीज़ की पूरी इन्फॉर्मेशन है कि नहीं है उसके बारे में। देखो इसमें लिखा है थिंक अबाउट योर टॉपिक, जो आपको बोलना है उसके बारे में सोच समझ के बोलो। Think about the most effective ways to make your listeners, आपको वही बातें बोलनी है जो आपको इफेक्टिवली आप अपने लिसनर्स को बता सकते हो या फिर इफेक्टिवली आपके लिसनर्स आपसे समझ सकते हैं। नेक्स्ट आता है अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंड द टॉपिक। आपको टॉपिक के बारे में पता होना चाहिए। अगर आपको टॉपिक के बारे में नहीं पता होगा तो आप कोई भी चीज़ क्लियर वे में नहीं बोल पाओगे, प्रॉपर वे में नहीं बोल पाओगे। राइट और note down whatever you plan to say, आपको वो चीज़ें लिख लेनी है जो आपको बोलनी है। इसके बाद में कंसाइज एंड क्लियर आपकी बातें रहनी चाहिए। आप जो वर्बल कम्युनिकेशन करो वो आपका हमेशा कंसाइज एंड क्लियर होना चाहिए, जिससे फ़ायदा क्या होगा कि आप अपने जो कम्युनिकेशन है उसको सक्सेसफुली कंप्लीट कर पाओगे पॉइंट टू पॉइंट रह के। Speak clearly loudly at at the at moderate speed. आपको एक मॉडरेट स्पीड यानी एक कंटिन्यूअस स्पीड पे बोलना है, ऐसे नहीं कि कभी टोन हाई हो रहा है कभी टोन लो हो रहा है, और क्लियर लैंग्वेज आपको बोलनी है। नीचे के पॉइंट्स आप पढ़ सकते हो, एकदम ईजी पॉइंट्स हैं। मैं आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ, अगर किसी को दिक्कत आती है तो कमेंट्स में पूछ सकता है। नेक्स्ट इज अपने पास आता है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। अब नॉन वर्बल कम्युनिकेशन भी अपने पास टाइप होता है कम्युनिकेशन का, जिसके अंदर अपने पास क्या आता है, non verbal communication is the expression और एक्सचेंज ऑफ इन्फॉर्मेशन और message without using any spoken और रिटन वर्ड्स। कि अपन क्या करते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में, इन्फॉर्मेशन तो एक्सचेंज करते हैं बट कोई भी वर्ड्स यूज नहीं करते हैं, बेसिकली स्पोकन वर्ड्स यूज नहीं करते हैं, यानी बोल के बातचीत नहीं करते हैं। यहाँ पे अपन जो भी काम करते हैं वो रिटर्न वर्ड्स में करते हैं, रिटर्न वर्ड्स में करते हैं। या फिर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में क्या होता है, आप जेस्चर्स का यूज करते हो। सबसे कॉमन चीज़ आप ये रखो, आप हमेशा जितने भी होते हैं जेस्चर्स का यूज करते हो, जिससे फायदा क्या होगा कि सामने वाले को आप अपना मैसेज ईजिली कन्वे कर पाते हो। इसके अंदर अपने पास देखो कुछ इंपॉर्टेंस दी हुई है अपने को। इंपॉर्टेंस मीन्स कि आप जो कम्युनिकेशन करते हो डे टू डे लाइफ में उसमें कितना पार्टिसिपेट आपका नॉन वर्बल कम्युनिकेशन करता है। देखो in our day to day communication 55% communication is done using body movements, face, arms and etcetera. That is कि आप 55% कम्युनिकेशन पूरे दिन का किसमें करते हो, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में करते हो। उसके बाद में आता है 38%, 38% is done using voice, tone, poses etcetera. ये आता है अपने पास वर्बल कम्युनिकेशन में। सिर्फ अपने पास जो 7% है यही अपने पास वर्ड्स में होता है, बाकी का जितना भी है वो सारा कम्युनिकेशन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो इसमें मोस्टली आपको ध्यान रखना है, सबसे ज़्यादा यूज होता है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। अब अगर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के टाइप्स के ऊपर जाएंगे तो अपने पास बहुत सारे हो सकते हैं। तो मैंने मैन मैन लिखे हैं, इसमें क्या क्या हो सकता है। अपने पास फेशियल एक्सप्रेशन हो सकता है। फेशियल एक्सप्रेशन से अपन किसी को समझा सकते हैं कि अपन हैप्पी है कि सैड है। इसके बाद में पोस्चर, पोस्चर मतलब आपका बॉडी लैंग्वेज क्या बोल रहा है कि आप हैप्पी हो कि सैड हो, वो सारी चीज़ें आप पोस्चर के थ्रू समझा सकते हो। Next is gestures of body language. Gestures means आप समझते हो कि आपने कोई इशारा किया, जैसे ड्रिंकिंग वाटर, अपने पास ड्रिंकिंग वाटर का एक साइन होता है, अपन जैसे भी कुछ पूछते हैं किसी को, या फिर ईटिंग फूड, खाया नहीं खाया, हाँ ना, इन चीज़ों में नोटिंग करते हो आप, ये सारी चीज़ें जेस्चर्स ऑफ और बॉडी लैंग्वेजेस में आती हैं।
इसके बाद में अगर अपन सेशन फोर की बात करें that is communication cycle and the importance of feedback. यहाँ से आपको एक चीज़ ध्यान देनी है कि कम्युनिकेशन साइकिल क्या होता है और फीडबैक का इंपॉर्टेंस क्या है। तो सबसे पहले समझते हैं अपने पास कि कम्युनिकेशन साइकिल क्या होता है। देखो बेसिकली आप एक सेंडर होता है, सेंडर एक मैसेज सेंड करेगा, रिसीवर उस मैसेज को रिसीव करेगा एंड उसको फीडबैक देगा। जिस टाइम रिसीवर ने फीडबैक दिया वही मैसेज अपने लिए क्या कन्वर्ट हो जाएगा, जो पर्सन है जो मैसेज सेंड कर रहा है वो क्या बन जाएगा, सेंडर, और जो अपना सेंडर था वो क्या बन जाएगा, रिसीवर। तो यही प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहता है, that is communication cycle. For effective communication it is important that the sender receives an acknowledgement from the receiver about getting the message across. ये जरूरी होता है इफेक्टिव कम्युनिकेशन में कि एक सेंडर होता है उसको एक इफेक्टिव एक्नॉलेजमेंट मिले कि आपसे मैंने कोई बात की तो आप मेरे को एटलीस्ट इतना तो बताओ कि आपको समझ में आया कि नहीं आया। जब तक आप मेरे को एक्नॉलेज नहीं करोगे मेरे को पता नहीं चलेगा कि मेरा कम्युनिकेशन सक्सेसफुल हुआ है कि नहीं हुआ है। While a sender sends information the receiver provides feedback on the received received message. जब एक सेंडर ने इन्फॉर्मेशन भेजी तो रिसीवर उसको क्या करता है, एक फीडबैक देता है, दैट इज कि वो एक उसको रिस्पॉन्स देता है और उसी रिस्पॉन्स से पता चलता है कि अपना कम्युनिकेशन कितना सक्सेसफुल होगा। अपने पास बहुत सारे टाइप्स हो सकते हैं फीडबैक के, that is positive, negative, no feedback, या तो पॉजिटिव फीडबैक दे या नेगेटिव फीडबैक दे या फिर कोई फीडबैक नहीं दे। इसमें आप दो तीन फीडबैक और ऐड कर सकते हो, दैट इज कि descriptive, non descriptive, specific, non specific या फिर फॉर्मल, इनफॉर्मल, ये सारे भी अपने पास फीडबैक के टाइप्स में आते हैं। अब इसके बाद में अपने को बताया है a good feedback is one that is, एक गुड फीडबैक क्या हो सकता है जिसके अंदर अपन कुछ चीजें कवर करें, दैट इज कि अपन अपना फीडबैक क्या हो, स्पेसिफिक हो। स्पेसिफिक मतलब अवॉइड जनरल कमेंट्स, कि आप जनरल कमेंट्स को अवॉइड करो जितना ज़्यादा हो सके। ऐसे नहीं कि जो बातें सब बोल रहे हैं वही आप बोलो, तो that is not a particular feedback कि वो सब लोग दे रहे हैं तो आपको उसको देने की जरूरत नहीं है। Try to include examples to clarify your statement, offering alternatives rather than just giving advice allows the user sorry allows the receiver to decide what to do with your feedback. किसी भी चीज़ को जब आप किसी भी पर्सन का या फिर किसी भी मैसेज का जब आप फीडबैक देते हो तो एटलीस्ट आपको उस चीज़ को अच्छे से क्लैरिफाई करना चाहिए विद एग्जाम्पल्स, ताकि सामने वाला पर्सन आपके फीडबैक के साथ कुछ यूज़ में आ, कुछ यूज़ में उसको ले सके कि आपने किसी को फीडबैक दिया कि आप पढ़ाई किया करो, आपकी पढ़ाई में कुछ मार्क्स कम आ रहे हैं, तो आप उसको साथ में सजेस्ट करो कि आप पढ़ाई को इम्प्रूव कैसे कर सकते हो, तो वो चीज़ें उसके काम आएंगी। नेक्स्ट इज टाइमली। अगर आपका फीडबैक टाइमली नहीं है कि आपको पर्सन ने आज कोई मैसेज किया, आप उसका रिप्लाई चार दिन बाद कर रहे हो, तो उसका कोई मतलब नहीं रहेगा। तो अपना जो भी फीडबैक होता है उसको टाइम टू टाइम अपने को रिस्पॉन्स देने चाहिए, ऐसे नहीं कि आप बहुत ज़्यादा डिले अपने रिप्लाई में कर रहे हो। Polite, while it is important to share feedback, the recipient should not feel offend by the language of the feedback. जब आप किसी को फीडबैक दे रहे हो तो जो रिसीवर है आपका उसको आपको ऑफेंड नहीं लगना चाहिए। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप उसको ऑफेंड कर रहे हो, आप उसको एक तरीके से नेगेटिव हार्म कर रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं करना। आपको पोलाइटली अपना फीडबैक देना है। अगर आपको उसको नेगेटिव भी बोलना चाहते हो तो इस वे में बोलना है कि उसको नेगेटिव फीलिंग नहीं आए। Next is offering continuing support. Feedback sharing should be a continuous process. After offering feedback let recipients know you are, you are available for support. कि आपने फीडबैक दे दिया, किसी को इश्यू हुआ, आपने फीडबैक दे दिया, तो उसका सोल्यूशन देने के लिए भी आपको वहाँ पे अवेलेबल रहना है। ऐसे नहीं कि आपने सिर्फ फीडबैक दिया और उसके प्रॉब्लम्स बढ़ा के आप वहाँ से निकल गए, ऐसा नहीं करना है।
Next is importance of feedback. Feedback की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। देखो फीडबैक से क्वेश्चंस आ सकते हैं, इसको थोड़ा ध्यान देना है अपने को। इट वैलिडेट्स इफेक्टिव लिसनिंग, कि जब आप फीडबैक देते हो तो ये अपने पास वैलिडेट करता है इफेक्टिव लिसनिंग को। इफेक्टिव लिसनिंग मतलब क्या होता है? लिसनिंग मतलब आप सब लोग समझते होंगे सुनने की कैपेसिटी। तो ऐसा नहीं है कि आप सब लोग, अ, हर कुछ या फिर हर एक पर्सन में लिसनिंग कैपेसिटी होती है। लिसनिंग कैपेबिलिटीज़ में कुछ चीज़ें होती है, इफेक्टिव लिसनिंग में कुछ चीज़ें होती हैं कि जैसे आप पहले सामने वाले को सुनो, उसके अकॉर्डिंग उसको क्या दो, फीडबैक दो कि आपको क्या समझ में आया, क्या समझ में नहीं आया, क्या चीज़ें और इंप्रूव करनी चाहिए, इस तरीके से। नेक्स्ट आता है अपने पास it motivates. Feedback can motivate people to build better work relationship and continue to good work that is being appreciated. कि अगर आप कोई पर्सन अच्छा काम कर रहा है तो उसको आपको मोटिवेशन देना चाहिए, उसको मोटिवेट करना चाहिए, उसको पॉजिटिव फीडबैक्स देने चाहिए, जिससे कि वो पर्सन मोटिवेटेड फील करता है और नेक्स्ट टाइम वो अप्रिशिएटेड फील करेगा और अच्छा काम कर पाएगा। It is always there. Every time you speak to a person we communicate feedback, so it is important not to provide one. इस अपने पास क्या होता है, हर बार अपने को ट्राई करना चाहिए कि अपन फीडबैक दें। ऐसा नहीं कि अपन फीडबैक नहीं दे रहे, कोई पर्सन अपने से पूछ रहा है, अपने को बता रहा है कुछ, तो अपने को फीडबैक एटलीस्ट, अ, नोडिंग में या फिर हाँ या ना में देना चाहिए। It boosts learning. Feedback is important to remain focused on goals, plans better and develop improved, uh, products and services. जो फीडबैक होता है वो अपने को फोकस रखता है गोल्स पे, क्योंकि अपने जब आप, अ, मैंने जब आपको फीडबैक दिया तो आपको ये पता रहेगा कि क्या-क्या आपकी कमियां थी या फिर क्या चीज़ें आप अच्छी कर रहे थे, तो उन चीज़ों की वजह से आप खुद को इम्प्रूव कर पाओगे। Last is it improves performance. ये अपन बार बार में पढ़ना है point. Feedback can help to form better decisions to improve and increase performance. अगर आपको अपने नेगेटिव्स पता है, अगर आपको अपने पॉजिटिव्स पता है, तो आप उसके अकॉर्डिंग ईजिली डिसीजंस ले सकते हो, ईजिली डिसीजन मेकिंग कर सकते हो। नेक्स्ट आता है अपने पास बैरियर्स टू इफेक्टिव कम्युनिकेशन। ये भी एक अच्छा टॉपिक होता है अपने पास। सबसे पहले देखते हैं what is effective communication. Effective communication follows the basic principles of professional communication skills. Effective communication वही है जो बेसिक प्रिंसिपल्स को फॉलो करे। किसके प्रिंसिपल्स? प्रोफेशनल communication skills के। कि आपने किसी को मैसेज भेजा, वो मैसेज आपने जिस इंटेंशन से भेजा, अगर सामने वाले को वही इंटेंशन से वो मैसेज समझ में आ गया, दैट इज कि आपका जो कम्युनिकेशन है वो सक्सेसफुल है, इफेक्टिव है। बट आपका इंटेंशन दूसरा समझ में आया सामने वाले को, तो वो इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं है। अब अपने पास कुछ बैरियर्स आते हैं। बैरियर्स देखो क्या होते हैं। सबसे पहले आता है अपने पास फिजिकल बैरियर। फिजिकल बैरियर मतलब कि आप किसी पर्सन से बात करना चाह रहे थे तो उसमें कुछ फिजिकल बैरियर्स आ गए, लाइक आप किसी पर्सन से डिस्टेंस पे खड़े हो, एक दूरी पे खड़े हो, तो आपको उसकी आवाज़ नहीं सुनेगी या फिर आपकी आवाज़ उसको नहीं सुनेगी। और क्या हो सकता है कि आप एक पर्सन से बात करना चाह रहे हो बट बीच में डीजे बज रहा है, तो उस केस में क्या होगा, आपको डीजे की आवाज़ आएगी, गाने की आवाज़ आएगी, तो आप उस पर्सन से ईजिली कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे। तो वो ऐसे टाइप का जो भी कम्युनिकेशन होता है वो केस में आता है फिजिकल बैरियर्स। इसमें लास्ट में लिखा है कि ब्लॉक विजुअल्स और ऑडिटरी सिग्नल्स। ऐसा कोई भी बैरियर जो आपके विजुअल्स को रोक रहा है, आप किसी सामने वाले पर्सन को देख नहीं पा रहे हो किसी चीज़ के बीच में आने की वजह से, या फिर आपको सुनने की क्षमता को रोक रहा है, तो वो किस में आएगा, physical barriers. Next is linguistic barriers. अब लिंग्विस्टिक बैरियर्स क्या होते हैं कि जब आप सामने वाले पर्सन से बात कर रहे थे, आपको उसकी लैंग्वेज नहीं समझ में आ रही, that is linguistic barrier. Interpersonal barrier, interpersonal barriers means कि misunderstand, misunderstandings that occur when the message received differ from the sender intended. कि मैंने आपको किसी इंटेंशन से मैसेज भेजा बट आपको वो दूसरे तरीके से समझ में आया तो उसका मतलब भी दूसरा निकलेगा और आपको रूल्स भी उसी तरीके से फॉलो होंगे। Next is organisational barriers. Organisational barriers में क्या होता है, communication problems arising from formal structure, rules and policies within an organisation. एक ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे रूल्स या फिर बहुत सारे बॉसेज हो सकते हैं, तो इस वजह से आपको दिक्कतें आ सकती हैं। Cultural barrier means problem in communication that happens when people from different cultures misunderstand each other's custom और वेज ऑफ स्पीकिंग। आप किसी से बात करते हो, किसी का टोन कुछ हो सकता है, किसी का टोन कुछ हो सकता है, तो आप वहाँ पे नेगेटिव वो चीज़ समझ सकते हो, इससे आपको दिक्कतें हो सकती है। Ways to overcome barriers to effective communication, कि आप क्या करते हो कि जैसे आपको कोई बैरियर्स आए तो उन बैरियर्स से आप ओवरकम कैसे कर सकते हो, बाहर कैसे निकल सकते हो, वो देखते हैं। देखो सबसे पहले सिंपल लैंग्वेज यूज करनी चाहिए। Do not form assumptions on culture, religion और जियोग्राफी। किसी भी चीज़ पे आप अजम्पशंस मत बनाओ, अपनी धारणाएं मत बनाओ कल्चर पे, रिलीजन पे या फिर किसी भी जियोग्राफी पे। Try to communicate in person as much as possible. हमेशा पर्सन से बात करने की कोशिश करो, अपनी मर्जी से डिसीजंस मत लो। यूज विजुअल्स, किसी को कोई चीज़ समझाने के लिए विजुअल्स, इमेजेस, पोस्टर्स, साइंस, ये चीज़ें यूज करो जिससे सामने वाला भी वो चीज़ समझ पाए। Take help of a translator to overcome differences in language. आपको कई बार डिफरेंसेज इन लैंग्वेज यानी लैंग्वेज में दिक्कत आ सकती है। आप जैसे यहाँ से चाइना निकल गए, तमिलनाडु निकल गए, ऐसे दूसरे स्टेट में या फिर दूसरे कंट्री में निकल गए जहाँ की लैंग्वेज आपको समझ में नहीं आती, तो वहाँ पे आप ट्रांसलेटर का यूज़ कर सकते हो। Be respectful of others opinion, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि सामने वाले पर्सन की ओपिनियन की आपको रिस्पेक्ट करनी है, चाहे पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव है, उसको इस तरीके से बिहेव नहीं करना है कि आप उसको रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हो। नेक्स्ट आता है अपने पास, यहाँ से क्वेश्चन पक्का मिलेगा, इसको थोड़ा ध्यान रख लेना। सेवन सीज ऑफ कम्युनिकेशन की, अपने पास कम्युनिकेशन के सेवन चीज होते हैं, नाम मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, डेफिनेशन आप थोड़ा सा देख लेना। ये पॉइंट्स का आप लोग ध्यान रखना है, नाम जरूरी है, नाम याद रहेंगे तो डेफिनेशन अपन बना सकते हैं। That is clarity, completeness, conciseness, concreteness, courtesy, correctness and consider. सातों पॉइंट को अपने को याद कर लेना है, अच्छे से ध्यान में रखना है। नेक्स्ट सिंपल सी बात है, ये जो नेक्स्ट वाले दो सेशन है इसमें से एक क्वेश्चन आने की प्रायोरिटी रहती है, तो आपको क्या करना है, एक क्वेश्चन एटलीस्ट इसमें से निकाल के रखना है। निकाल के रखने से मतलब ये है कि आप ग्रामर पढ़ते हो गए एट्थ क्लास में या फिर नाइन्थ क्लास में, वहीं से क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। Writing skill are part of verbal communication that includes email, letter, notice, article. इसमें अपने पास कुछ चीज़ें होती है जैसे कि ईमेल्स हो गए, लेटर्स हो गए, नोट्स हो गए, आर्टिकल्स हो गए, S M S, chat, blogs etcetera, ये चीज़ें वो इंक्लूड करता है राइटिंग स्किल्स में। अब इसमें कैपिटलाइजेशन रूल होता है कि आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है, punctuation marks like full stop, comma, question mark, explanation, exclamation mark and कुछ ऐसे सिंबल्स होते हैं जिनको अपने को ध्यान रखना होता है। अब बेसिक पार्ट ऑफ स्पीच आपको आठ नाम है जो कि आपको याद करने हैं, that is noun, pronoun, adjectives, verbs, adverbs, conjunctions, preposition and interjection. इन आठों नाम को याद रख लेना है, अपने लिए सफिशियंट रहेगा। लास्ट अपने पास आता है types of sentences, writing skills last अपना सेशन है। इसके अंदर आपको कुछ नहीं, सिंपल अपने पास टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस पता होने चाहिए, इसमें अपना काम हो जाएगा, ज़्यादा चीज़ें रटने की जरूरत नहीं है। अगर आपने ग्रामर पढ़ी है तो ये चीज़ें आप आराम से कर सकते हो।
अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। ऐसे ही मैंने वीडियो बी एम एस के या फिर और चैप्टर्स के वीडियोस भी बना के चैनल पर डाल रखे हैं, वो भी आप एक्सेस कर सकते हो और आराम से अपने एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हो। I T four zero two C B S E में जो चल रहा है अपने, उसकी प्रिपरेशन आप ईजिली कर सकते हो इस चैनल से। अगर कोई आपका फ्रेंड्स हैं जो पढ़ते हैं नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में, उनको भी आप सजेस्ट कर सकते हो, उनके वीडियोज़ भी आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। अभी के लिए टाटा बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।